El Nino southern oscillation goal है इस लेक्चर का, जिसमें elnino और lanina कैसे साउथ वेस्ट मानसून को इम्पैक्ट करते हैं हम ये समझेंगे। मगर एक मिनट में सबसे पहले इसके कुछ फैक्चुअल पॉइंट्स देख लेते हैं जो इस पूरे लेक्चर को समझते हुए आप अपने दिमाग में रखोगे। सबसे पहली चीज़, पेरू कहाँ पे आता है? साउथ अमेरिका, यहाँ पे। अगर हम नॉर्मल कंडीशन की बात करेंगे तो पेरू के यहाँ पे हाई प्रेशर होता है। ऑस्ट्रेलिया के ऊपर अगर आप देखोगे, या मैं कहूँ साउथ ईस्ट एशिया, तो यहाँ पे लो प्रेशर होता है। नॉर्मल कंडीशन में जब ट्रेड विंड्स इंटेंस हो जाएं, मतलब कि इस लो प्रेशर को बहुत ज़्यादा लो प्रेशर बना दें, तो ये लेके आता है lanina. ये lanina साउथ वेस्ट मानसून के लिए बहुत अच्छा होता है क्योंकि साउथ वेस्ट मानसून विंड्स इससे और ज़्यादा इंटेंस हो जाती हैं और हमारा मानसून मोर देन एक्सपेक्टेशन आता है। तो पहली सीख हमने क्या ली, lanina में ऑस्ट्रेलिया के ऊपर लो प्रेशर बनेगा और बहुत इंटेंस लो प्रेशर बनेगा। दूसरी सीख हमने ली कि इससे साउथ वेस्ट मानसून अच्छा आएगा। और तीसरी सीख जो हमने ली वो ये कि lanina इंटेंस ट्रेड विंड्स के कारण आता है। इसके बाद elnino, elnino हमारे साउथ वेस्ट मानसून के लिए ख़राब होता है। ध्यान क्या रखेंगे, पेरू के ऊपर लो प्रेशर डेवलप होता है, मतलब कि lanina का उल्टा, और ऑस्ट्रेलिया के ऊपर हाई प्रेशर डेवलप हो जाता है। जब ये कंडीशन होती है तो हमारे साउथ वेस्ट मानसून वीक पड़ जाता है और हमारे यहाँ कम बारिश होती है, लेस देन एक्सपेक्टेशन। ये ओवरऑल व्यू था elnino और lanina का। अब लेके चलता हूँ आपको टॉपिक पे और इलेबोरेट वर्जन पे। सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले मैं चाहता हूँ कि आप इस शब्द पे ध्यान दो। ऑसिलेशन लिखा हुआ है। ऑसिलेशन का मतलब क्या होता है? ऑसिलेशन फिजिक्स में 8, 9, 10th, I hope आपने पढ़ी होगी, उसमें टू एंड फ्रो मोशन आपको दिखाया होता है, इधर जाएगी चीज़ फिर इधर आएगी चीज़, यही तो होता है ऑसिलेशन। मतलब कि कोई भी चीज़ टू एंड फ्रो मूवमेंट कर रही है, कहाँ पे कर रही है? सदर्न रीजन में।
इसको elnino हमने कहा तो elnino सदर्न रीजन में ऑसिलेट करता हुआ हमें दिखेगा। ई एन एस ओ मतलब कि EL NINO सदर्न ऑसिलेशन हम बोल देते हैं, एज सिंपल एज that. चलिए ये तो समझ लिया कि सदर्न रीजन में elnino ऑसिलेट करने वाला है, मगर ये करेगा कैसे, आइए इसके बारे में जानते हैं। जैसा मैंने आपको बताया था, अगर हम नॉर्मल कंडीशन की बात करें तो नॉर्मल कंडीशन में ये हमारा साउथ अमेरिका है। साउथ अमेरिका का एक देश पेरू है। पेरू में एक कोल्ड करंट फ्लो होता है जिसे पेरू करंट कहा जाता है। ये कोल्ड क्यों होता है? क्योंकि इसके नीचे है एंटार्क्टिका। अब एंटार्क्टिका से अगर कोई पानी आ रहा है तो ठंडा ही होगा, लू तो चलेगी नहीं। तो ये जो कोल्ड करंट है ये पेरू के यहाँ पे हाई प्रेशर को क्रिएट कर देता है, जो कि होना भी चाहिए। मगर यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट और आएगा, वो है ट्रेड विंड्स का। ये ट्रेड विंड्स क्या होती हैं, आइए इसको भी एक बार देख लेते हैं। ये हमारे वर्ल्ड का मैप है। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको इक्वेटर दिखेगा, यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर दिखेगा, और यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो आप सब जानते हो क्या दिखेगा। अब बात करते हैं ट्रेड विंड्स की। आपको पता होना चाहिए कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन से इस पूरे वर्ल्ड ओवर ट्रेड विंड्स बहती हैं। कैसे बहती हैं? ऐसे। अब जैसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से इस डायरेक्शन में हमारी ट्रेड विंड्स चल रही हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन से ये विंड्स ऐसे चलती हैं, और ये दोनों विंड्स जहां पे जाके मिलती हैं उसे आईटीसीजेड कहा जाता है, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन। ये क्या होता है जानना ज़रूरी नहीं है, इसके बिना भी टॉपिक समझ में आ जाएगा, तो क्यों पढ़ें। मगर हाँ, ट्रेड विंड्स क्या होती हैं ये समझना ज़रूरी था। क्यों? ये इसलिए ज़रूरी था, अगर आपने ध्यान दिया तो यहाँ पे पैसिफिक ओशन है, यहाँ पे पैसिफिक ओशन है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पे जो भी पानी होगा उसको ये दोनों विंड मिला के इधर ले जाएंगी। सोच के देखो, यहाँ वाली विंड भी इसको इधर धकेल रही है, यहाँ वाली विंड भी इसको इधर धकेल रही है, तो यहाँ का पानी कहाँ जाएगा? इधर। और अगर पानी इधर जाएगा तो यहाँ तो ऑस्ट्रेलिया आने वाला है, बिकॉज वर्ल्ड इज राउंड। इसका मतलब यहाँ पे पेरू है, तो पेरू से पानी ऑस्ट्रेलिया की तरफ जाने वाला है। ये कब जाएगा? ये नॉर्मल कंडीशन में जाएगा। हमने यहाँ पे ये देखा, और वही चीज़ हम इतनी देर से यहाँ पे देख रहे हैं। हम क्या देख रहे हैं कि यहाँ पे पैसिफिक ओशन है। फिर हमने ये देखा कि इस पैसिफिक ओशन में जो पानी है वो तो वार्म वाटर है, और साथ ही हमने देखा कि यहाँ पे तो ट्रेड विंड्स आ रही हैं। ये ट्रेड विंड्स इस पैसिफिक ओशन के पानी को ऑस्ट्रेलिया की तरफ धकेलेंगी, तो ऑस्ट्रेलिया पे लो प्रेशर बन जाएगा। जब भी किसी जगह पे लो प्रेशर बनता है तो वहां क्या होता है? हवाएं जो हैं वो गर्म हो जाती हैं। जब भी कोई चीज़ गर्म होती है, जब आप पानी बॉईल करते हो तो कहाँ जाता है? ऊपर उठता है स्टीम के फॉर्म में। तो जब लो प्रेशर क्रिएट होता है तो हमेशा हवाएं कहाँ जाएंगी? ऊपर। जब हवाएं ऊपर जाती हैं तो क्या बनता है? बादल। जब बादल बन जाएंगे तो क्या होगा? बरसेंगे ही ना, तो यहाँ पे रेन हो जाती है। तो हमने ये देखा कि नॉर्मल कंडीशन में पैसिफिक ओशन का पानी यहाँ जाके लो प्रेशर बनाएगा और ऑस्ट्रेलिया पे बारिश हो जाएगी। वहीं एंटार्क्टिक से कोल्ड करंट आ रहा है जो पेरू की तरफ हाई प्रेशर को बना देगा। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ और समझनी चाहिए, और ध्यान रहे अभी हम नॉर्मल कंडीशन की बात कर रहे हैं, अभी lanina तो मैंने समझाया ही नहीं आपको। तो मैं क्या बता रहा था, लो प्रेशर और हाई प्रेशर तो क्रिएट हो गया, मगर ये हवा का सर्कुलेशन चल कैसे रहा है ये समझ में नहीं आ रहा। इसको समझ लेते हैं। देखो ये क्या है, ये कुछ भी नहीं है, ये एक जगह लो प्रेशर है, एक जगह हाई प्रेशर है। लो प्रेशर का मतलब हवाएं गर्म हो गई, गर्म हो गई तो ऊपर उड़ गई। अब ध्यान से सोचो कि अगर किसी जगह से हवाएं उसकी जगह छोड़ के ऊपर चली गई तो आपको नहीं लगता कि इसकी जगह पे वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा? तो जैसे ही यहाँ पे जगह खाली होगी, दूसरी कोई भी ऐसी जगह जहाँ पे इससे थोड़ा सा भी हाई प्रेशर होगा वो हवाएं यहाँ पे आ जाएंगी। आप बोल सकते हो हवाओं की इच्छा नहीं हुई तो, ये साइंस का बेसिक सिद्धांत है, हवा हो पानी हो हाई प्रेशर से लो प्रेशर पे मूव करती है, तो हवा को आना ही पड़ेगा। तो हाई प्रेशर से हवा इधर आ जाएगी।
अब ये जो हवा ऊपर गई थी ना यहाँ से, जब हवा ऊपर जाती है तो ठंडी होती है, ये भी साइंस का सिद्धांत है। जब हवा ठंडी होगी तो हवा इस साइड जाके नीचे डिसेंड करेगी, ठंडी हवा यहाँ आएगी तो यहाँ पे और हाई प्रेशर बनेगा। इस तरीके से पूरी एक साइकिल हवा ने कंप्लीट कर ली, अगर आपने ध्यान दिया तो। ऊपर उठी, यहाँ आई, यहाँ आई और यहाँ आई। इस पूरे सर्कल को वॉकर सर्कुलेशन कहते हैं। तो बस उसी चीज़ को तो हम लोग यहाँ पे इंप्लीमेंट कर रहे थे। हमने क्या देखा था, पैसिफिक ओशन से पानी गया, इधर लो प्रेशर क्रिएट हुआ, हवाएं ऊपर उठी, बादल बने, बारिश हुई, हवा ठंडी भी हो गई, हवा इधर गई, इधर आके डिसेंड हो गई, इधर हाई प्रेशर क्रिएट हो गया, हाई प्रेशर से फिर से इधर हवाएं चलने लग गई। तो यहाँ पे एक पूरा वॉकर सेल बन गया। इसीलिए यहाँ पे जब आप किताबों में देखोगे तो वॉकर सेल लिखा होता है। खैर, अभी तक हमने क्या देखा, अभी तक हमने नॉर्मल कंडीशन देख ली, जिस नॉर्मल कंडीशन में यहाँ पे लो प्रेशर होना चाहिए और यहाँ पे हाई प्रेशर होना चाहिए। मगर हमको तो lanina समझना है। तो lanina में क्या होता है, जो हमारी ट्रेड विंड्स अभी हमने पढ़ी, ये और ज़्यादा इंटेंस हो जाती हैं। इंटेंस होने का मतलब और ज़्यादा ताकतवर हो जाती हैं। और ज़्यादा ताकतवर हो जाने का मतलब ये है कि पैसिफिक ओशन में जो वार्म वाटर है उसको और तेज़ी से ऑस्ट्रेलिया की तरफ धकेलेगी, और ताकत से ऑस्ट्रेलिया की तरफ धकेलेगी तो यहाँ पे और ज़्यादा इंटेंस लो प्रेशर बनेगा, और ज़्यादा लो प्रेशर अगर बनेगा तो और ज़्यादा बादल होंगे और ज़्यादा बारिश होगी। तो मुद्दा यह है बताने का कि जब ट्रेड विंड्स इंटेंस हो जाएं तो ऑस्ट्रेलिया के ऊपर बहुत ज़्यादा इंटेंस लो प्रेशर बन जाता है। इसी को कहते हैं lanina, क्योंकि इससे जो साउथ वेस्ट मानसून विंड्स होती हैं वो और ज़्यादा इंटेंस हो जाती हैं और हमारे देश में मानसून बहुत अच्छा आता है, more than expectation. So La Nina is good, सब समझ में आ गया। मगर ये समझ में नहीं आया कि अगर यहाँ पे लो प्रेशर इंटेंस हो जाए तो ये साउथ वेस्ट मानसून विंड्स को इंपैक्ट कैसे करता है, राइट। चलो इसको समझ लेते हैं। सिंपल सा लॉजिक है, कुछ चीज आपको ध्यान रखनी है। कैसे? ऑस्ट्रेलिया के ऊपर लो प्रेशर क्रिएट हो रहा है। जब यहां पे लो प्रेशर क्रिएट हो रहा है और मैंने आपको बताया कि हवाएं ऊपर उठ रही हैं, जब हवाएं ऊपर उठ रही हैं तो इन हवाओं को थोड़ी पता है कि सिर्फ इधर ही जाना है, हवाएं तो इधर भी जाएंगी। जब हवाएं इधर जाएंगी तो वापस से डिसेंड भी होंगी, मतलब इधर आएंगी।
तो अगर आपको अभी तक समझ में नहीं आया तो आपको ये समझ में आ जाना चाहिए कि यहाँ पे भी एक सेल बनेगा और इस सेल के कारण यहाँ पे हाई प्रेशर क्रिएट हो जाएगा। कैसे, वापस से बता देता हूँ। यहाँ पे लो प्रेशर बना था, इस लो प्रेशर के कारण हवाएं ऊपर उठी। अब जब मैं एरो बना रहा हूँ तो आपको लग रहा होगा कि इंडोनेशिया की तरफ हवाएं जा रही हैं। अरे नहीं, ये तो आसमान की तरफ हवाएं जा रही हैं, इंडोनेशिया की तरफ थोड़ी जा रही हैं। ये तो टू डी है ना, मैं आपको थ्री डी में यहाँ पे बता नहीं पा रहा हूँ। तो इमेजिन करो कि हवाएं ऊपर उठ रही हैं, आसमान की तरफ जा रही हैं, आसमान से इधर जा रही हैं, इधर जाके आसमान से नीचे गिर रही हैं। जब आसमान से नीचे गिर रही हैं तो यहाँ पे हाई प्रेशर बनेगा या नहीं बनेगा? बिल्कुल बनेगा। तो इस तरीके से यहाँ पे हाई प्रेशर बना। इस हाई प्रेशर को हम मस्करीन हाई बोलते हैं। ये एक जगह है मस्करीन, मेडागास्कर से थोड़ा सा दूर अगर आप देखोगे। अब यहाँ से कॉन्सेप्ट निकलता है कि जब यहाँ पे हाई प्रेशर बहुत इंटेंस होता है, जैसा मैंने बताया, जितना इंटेंस ये लो प्रेशर होगा जो कि lanina के टाइम पे हो जाता है, उतना ही ज़्यादा इंटेंस ये हाई प्रेशर होगा, और जितना ज़्यादा इंटेंस ये हाई प्रेशर होगा उतनी ही ज़्यादा इंटेंस हमारी साउथ वेस्ट मानसून विंड्स हो जाएंगी और उतना ही इंटेंस हमारे देश में मानसून आएगा। तो आपने ये पूरी तरीके से मेरे साथ समझ लिया कि किस तरीके से lanina के टाइम पे जब बहुत ज़्यादा इंटेंस लो प्रेशर क्रिएट हो जाएगा तो बहुत इंटेंस साउथ वेस्ट मानसून भारत में आएगा। मैं उम्मीद करता हूँ ये चीज़ क्लियर है। अगर ये क्लियर है तो अब elnino समझ लेते हैं। elnino में जस्ट इसका ऑपोजिट हो जाता है, मतलब कि अब पेरू पे बारिश हो जाएगी और ऑस्ट्रेलिया में सूखा पड़ जाएगा, मतलब कि ऑस्ट्रेलिया में हाई प्रेशर हो जाएगा, पेरू में लो प्रेशर रह जाएगा। ऐसा क्यों होता है? जब ट्रेड विंड्स वीक पड़ जाएं तो यहाँ पे हाई प्रेशर क्रिएट हो जाता है और यहाँ पे लो प्रेशर क्रिएट हो जाता है, जिस कारण से पेरू में बारिश हो जाती है और ऑस्ट्रेलिया में सूखा पड़ जाता है। अब अगर यहाँ पे हाई प्रेशर बन गया तो आप जानते हो क्या होगा, क्या होगा? तो अब ये होगा कि ये जो हाई प्रेशर पहले बना था, अब ये हाई प्रेशर उतना इंटेंस नहीं बन पाएगा, और ये हाई प्रेशर जितना कम इंटेंस होगा हमारा साउथ वेस्ट मानसून उतना ही ज़्यादा नेगेटिवली इंपैक्ट होगा। इसीलिए कहा जाता है कि जब elnino आता है तो हमारा जो मानसून है वो वीक पड़ जाता है। और हाँ, अगर आप में से किसी को ये डाउट है कि elnino के टाइम पे वॉकर सर्कुलेशन नहीं बनेगा, तो बिल्कुल बनेगा, क्योंकि हवाएं तो साइकिल पूरी कंप्लीट करेंगी, बस फ़र्क ये है कि इस बार उल्टी साइकिल चलेगी, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ। तो उम्मीद करता हूँ lanina और elnino का कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका है। आपको ये क्लियर हो चुका है जहाँ से हमने इस लेक्चर को शुरू किया था कि किस तरीके से हमारा जो elnino है वो सदन में ऑसिलेट करेगा।